हे गाइस कैसे हो आप सभी? और अभी मैं शाम को सो के उठी हूँ, आप लोग टाइम देख सकते हो इस टाइम हो रही है साढ़े छः। तो गाइस दोपहर में आज मैं बहुत देर तक सोई हूँ और अभी मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म चाय। थोड़ा मेरा माइंड फ्रेश होगा, उसके बाद मुझे कंघी भी करनी है, तो चाय तैयार हो चुकी है। और फिर आज मैंने सोचा चलो फुल नाइट स्टडी करते हैं यार, अब तो एग्ज़ाम में ज़्यादा टाइम है नहीं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चाय पी लेती हूँ फिर।
तो मैंने इनको एक कप चाय दी और उसके बाद मैंने अपनी चोटी बनाई और फिर मैं करने लगी पढ़ाई। तो आज मैं अभी तैयार कर रही हूँ करंट अफेयर और ये दिसंबर महीने की है, क्योंकि कहा नहीं जा सकता ना कि कितने नंबर की करंट अफेयर आएगी। दस नंबर के जीएस वाले पोर्शन में क्या पता सात आठ नंबर की करंट दे दें या दो तीन नंबर की भी करंट अफेयर आ सकती है। बाकी जीएस भी अभी पढ़ना है, रिवाइज तो करना ही पड़ेगा थोड़ा बहुत, पर मैंने अभी पढ़ा नहीं। तो आज दिसंबर मंथ की पूरी करंट अफेयर सिर्फ एक ही वीडियो से मैंने कंप्लीट की है और इसे कंप्लीट करने में मुझे दो घंटे से ज़्यादा टाइम लग गया क्योंकि करंट अफेयर ज़्यादा था। और उसके अलावा मॉर्निंग में आज मैंने यूनिट थ्री कंप्लीट कर ली थी, यूनिट फोर स्टार्ट कर दिया है पेडागॉजी में। तो यूनिट थ्री में जो भी स्कूल मेंटल हेल्थ और विविधता यानी कि डाइवर्सिटी वगैरह था, ये सब तो कंप्लीट हो चुका है। बट यूनिट फोर में स्कूल ऑर्गेनाइजेशन एंड लीडरशिप है, तो ये नया वर्ड था मेरे लिए, मैं इसे भी सर्च करके पढ़ रही थी।
सो गाइस आज हमारे यहाँ बन रही है तहरी और ये देखिए <laughs> आज रिपब्लिक डे था तो इन्होंने कहा कि आज सारा दिन मैं घर पे ही था तो आज तहरी मैं बनाऊंगा। तहरी हम लोग इसलिए बना रहे हैं क्योंकि बसंत पंचमी भी है तो येलो डिश खानी होती है आज के दिन, तो बस वही तहरी बन रही है।
क्योंकि जो स्टूडेंट था तैयारी कर रहा होगा तो उसके लिए सबसे इजी डिश होती है तहरी।
गाइस मेरे किचन का जो हाल है, जितना मुझे फायदा नहीं हुआ उससे ज़्यादा तो इन्होंने छीछा लेदर कर दिया है। तो अब मुझे ये सब कुछ क्लीन करना होगा। चलिए खैर बना रहे, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। आज बहुत दिनों बाद इन्होंने अपना करछुल उठाया है, किचन में आए हैं, क्योंकि ऑफिस से टाइम ही नहीं मिलता है। तो सही भी है यार, मैं भी नहीं कहती कभी, क्योंकि ऑफिस करो उसके बाद फिर घर की तैयारी करो, तो ये कहाँ का वो है। तो मैं सोचती हूँ मेरे से ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके वो मैं कर लूँ। बाकी आज इनका मन था तो मैंने कहा जाओ सिमरन, जी लो अपनी ज़िंदगी। रेडी फॉर it?
यस।
मेहनत की तैयारी बड़ी अच्छी लगेगी ना।
यस। हम लोग पढ़ाई के समय ना सबसे इजी तरीका था, दाल में हम लोग उसमें लोटे में या गिलास में चावल रख देते थे, नहीं तो सबसे इजी तरीका था तहरी बना लो।
हम्म। अच्छा, वो दाल और चावल एक साथ ना, दाल चावल रोटी
हाँ, और चोखा बना के आराम से खा लेते थे।
हम्म हम्म हम्म, दाल।
नहीं तो सबसे बढ़िया तरीका है तहरी बना लो, इसमें भी कम टाइम लगता है, उसी में भी सब कुछ हो जाता है।
गाइस खाना खाने के बाद हम लोग वॉक करने आए हैं शाम को। आज मौसम सही है, थोड़ा धुंध वगैरह नहीं है तो हम लोगों ने सोचा चलो वॉक ही कर लेते हैं। फिर चलते हैं रूम में, थोड़ा दिमाग भी शांत हो जाएगा। <laughs> बैठ के पढ़ाई कर करके बोर हो जाता है आदमी।
टहल के आने के बाद मैंने पढ़ाई की ईवीएस की और ईवीएस में मैं पढ़ रही हूँ एनर्जी रिसोर्सेज, वही जो अनवीकरणीय और नवीकरणीय होते हैं, उसके पार्ट्स मैंने पढ़ा, पेट्रोलियम, गैस, कोयला, ये सारी चीज़ें। एक्चुअली मैंने इसको नोट्स बना लिया था सुबह ही और सिर्फ इस टाइम रिवाइज़ करना था। और नाभिकीय ऊर्जा, विखंडन, संलयन, ये सारी चीज़ें भी इसी टॉपिक से रिलेटेड है, तो ये सारी चीज़ें भी आएंगी। केवल पांच जो वो लाइन लिखी हुई है ईवीएस के सिलेबस में, उससे भी आगे हम लोगों को पढ़ना है, क्योंकि कहा नहीं जा सकता ना कि क्या-क्या क्वेश्चन आ रहे हैं और लेवल भी थोड़ा इसका हाई रहेगा। तो मुझसे जितना हो सकता है मैंने अच्छा करने की कोशिश करी कि मैं पूरे पूरे टॉपिक को कवर करूं। और हाँ, हरित गृह प्रभाव वगैरह भी अभी के लिए इसमें इम्पोर्टेंट है।
सो गाइस पेट का result आ चुका है, बट इतने दिनों से हम लोग की साइट नहीं खुल रही थी, तो फिर कल जाके सबसे पहले इन्होंने अपना result देखा, उसके बाद मेरा देखा। तो इनका result तो सबको पता ही चल गया होगा शॉर्ट video से रिलेटेड। अगर नहीं पता है तो अब आप बता दीजिए अपना result.
हाँ, मेरे रॉ मार्क्स 85 थे और नॉर्मलाइजेशन के बाद मेरे मार्क्स 83.15 है, जो कि जिसका परसेंटाइल 99.80 समथिंग बन रहा है।
99?
99.80।
अच्छा, तो गाइस आप लोग ये भी कमेंट आ रहे थे कि मेरे कितने नंबर आए हैं, और कई लोग के बैड कमेंट भी आते हैं, आप पढ़ते हो केवल या video ही बनाते हो केवल, कुछ समझ में नहीं आता है। तो मेरे नंबर कितने हैं?
हाँ, आपके नंबर हैं 77 रॉ मार्क्स थे, 77.85 या समथिंग, और उसकी नॉर्मलाइजेशन के बाद 75 पॉइंट कुछ नंबर आपके बने हैं, 98 परसेंटाइल है, 98 पॉइंट कुछ है।
तो ठीक है।
हाँ ठीक है। अब लोअर पीसीएस कहते हैं, लोअर पीसीएस नहीं देने को पाओगी, लोअर पीसीएस, लेकिन और एग्जाम देने को जैसे वीडियो का एग्जाम आएगा, जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आएगी, तो वो वैकेंसी आपको देने को मिल सकती है। वो पढ़ाई कंटिन्यू रखिए और आपकी तो सुपर टेट भी आने वाली है।
मेन तो मेरा सुपर टेट ही है, मुझे एक्स्ट्रा इधर उधर की नौकरी नहीं करनी।
और जो निगेटिव कमेंट्स आते हैं उन भाइयों को मैं एक बात कहना चाहता हूँ, देखिए भाई बहन, चाहे भाई हो चाहे बहन हो, कोई भी हो, ये video हम लोग जो बना रहे हैं केवल एक ये मोटिवेशनल है और केवल अपना एक हमारा हॉबी है इनका।
बहनों को भी,
तो इसलिए बना रहे हैं और हम लोग चाहते हैं कि इस वीडियो को देख के जो हमारे सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं उनका कुछ भला हो जाए और वो तैयारी करें, मोटिवेट होके अपना पढ़ाई करें।
मोटिवेट हो थोड़ा।
इसका ये मतलब नहीं है कि नेगेटिव कमेंट, कुछ लोग तो नेगेटिव कमेंट करते हैं कि आप हस्बैंड साथ दे रहे हैं या आप आपका निकले ना निकले। देखिए, निकलना एग्जाम निकलना ना निकलना अलग बात है, तैयारी करनी अलग बात है। तैयारी करते रहिए। इस वीडियो का मतलब है आप लोगों को मोटिवेट करना, ना कि हम ये कह रहे हैं कि आप इस वीडियो को फॉलो करिए या इस वीडियो को देखिए। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप लोग देखिए। हम नहीं चाहते हैं कि आपका लाइफ बर्बाद हो या आपका करियर बर्बाद हो इस वीडियो की वजह से, या हम ऐसा तो कभी कहते नहीं कि आप ये ना करो वो ना करो। भाई आपके पास टाइम है तो आप देखिए। मुझे तो यही बहुत सरप्राइज होते हैं हम कि आप वीडियो देखते हो या नहीं देखते हो और आपको कमेंट्स करने के लिए टाइम रहता है। नेगेटिव कमेंट्स मान लीजिए रेयरली आते हैं, आते तो है ही नहीं, लेकिन बहुत एक कहीं आ गया रेयरली तो
अधिकतर अच्छा लड़कियों के कमेंट मेरे पे ऐसे नेगेटिव आएँगे, कहेंगे कि अगर आपके हस्बैंड सपोर्ट कर रहे हैं तो आप कहिए कि ये करे वो करे। किसी को अभी पता भी नहीं होता कुछ लोगों को कि हाँ ये जॉब में है, तो वो कमेंट करेंगे ऐसे कि आपके हस्बैंड कोई काम नहीं कर रहे हैं, वो वीडियो ही बनाने आ जाते हैं, ये कोई बात होती है।
देखिए ये तो अ, समाज है, दुनिया है कि आप अगर कुछ भी करोगे तो लोग कहने वाले तो रहेंगे, कुछ फेवर में कहेंगे, कुछ अनफेवर मतलब नेगेटिव कमेंट करेंगे, कुछ पॉजिटिव कमेंट्स करेंगे। बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐसे भी हैं कि बहुत मोटिवेट होते हैं और अच्छे कमेंट्स आते हैं तो दिल बहुत खुश होता है कि वो पढ़ाई। और हम लोगों का इंटेंशन भी यही है कि आप लोग सक्सेस पाओ और नौकरी लो सब कुछ, क्योंकि जो भी आप लोग यूट्यूब पे इतने ज़्यादा टीचर हैं या कहीं भी आप पढ़ाई किए हो बचपन से, तो आपके टीचर का क्या था, टीचर का भी यही रोल होता है कि ब-, आप गाइड करना और आप ही को पढ़ना आप ही को होता है कि वो लोग गाइड करता है और वो चाहता है कि आप आगे निकलो। आप उससे ये बोलो कि आप हमें पढ़ा रहे हो, आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, आपने सिलेक्शन क्यों नहीं लिया, तो ये कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि हो सकता है उसकी कुछ कंडीशन अलग रही हो, आपकी अलग रही हो। क्योंकि देखिए सिलेक्शन आपका होना है, इनका होगा या मेरा होगा, ऑलरेडी मैं तो जॉब में हूँ, कई सारे कमेंट्स आते हैं मुझे दिखाती हैं, तो मुझे तो बहुत सरप्राइज होता है कि बच्चे क्या लिखते हैं, क्योंकि मैंने कितने एग्जाम निकाले हैं, मैंने क्या किया है, आप लोगों को पता है या नहीं भी पता हो सकता है। अभी भी मैं पढ़ाई कर रहा हूँ जॉब के साथ और ये भी पढ़ाई कर रही हैं। हर किसी का सिचुएशन अलग रहता है कि भाई कोई 24 घंटे पढ़ता है, कोई थोड़ी देर पढ़ता है।
पर फर्क पड़ता है शादी के बाद और मायके मम्मी लोगों के पास तो हम लोग कुछ भी काम नहीं करते थे, आराम से पढ़ते थे और इतना आसान भी नहीं होता। हमारे साथ के तो कई बच्चे थे जिनके डीएलएड में ही बैक आई थी, डीएलएड करते वक्त, तो हमारी तो कभी डीएलएड में ना बैक आई ना कुछ, टेट सी टेट सब कुछ प्राइमरी जूनियर का फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाई किया, फिर वैकेंसी नहीं आई और मैंने कभी एसएससी सीजीएल वगैरह की वैसे तैयारी नहीं की, वो तो इस बार मैंने पढ़ाई की थी बट कुछ प्रॉब्लम थी तो मैं आपको बाद में बताऊंगी कि क्या प्रॉब्लम हो गई थी, कैसी क्या बात थी। तो गाइज फर्स्ट अटेम्प्ट में भी ऐसे बहुत लोग हैं, आप ही लोग होंगे जिनके बैक आई होगी डीएलएड करते वक्त या फिर टेट सीटेट नहीं क्वालिफाई हुआ होगा। तो हर इंसान को कुछ ना कुछ तो मेहनत करनी पड़ती है, फ्री में कुछ नहीं मिलता। और पेट के नंबर भी मेरे इतने भी बेकार नहीं है, सेवेंटी फाइव आए हैं परसेंटाइल, नाइन्टी एट पॉइंट कुछ है, तो मेरे ख्याल से ठीक है यार, जितना पढ़ेंगे उतना ही नंबर मिलेगा ना, एक्स्ट्रा थोड़ी मिल जाएगा, है ना।
तो इसलिए आप लोग पढ़ाई करिए, आप लोग मेहनत करिए और सक्सेस, क्योंकि टीचर का रोल होता है आपको गाइड करना, आपका मेंटर बनता है वो, ना कि आपको पढ़ाने आएगा या आपको आप नेगेटिव वे में ले जाओगे तो नेगेटिव वे में रहेगा, पॉजिटिव वे में ले जाओगे पॉजिटिव रहोगे। तो हम लोगों का video बनाने का देखिए मेरा क्या, इनका शौक है, पैशन है इनका बनाना, तो मैं आ जाता हूँ। और रही बात किसी के कमेंट से, तो ऐसा है नहीं कि मैं नहीं आऊँगा, भाई मेरा भी सपोर्ट है कि ये बना रही है और मैं आता ही रहूँगा हमेशा।
और एक बात और है, मेरे खुद की video पे इतने सारे कमेंट आते हैं कि दीदी मेरे हस्बैंड सपोर्ट नहीं करते हैं, तो ये चीज़ भी मुझे बहुत दुख लगता है कि यार हस्बैंड बताओ सपोर्ट नहीं करते हैं। कुछ की तो फैमिली में पापा ही हैं ऐसे जो मतलब अपने बेटियों को पढ़ने नहीं देते हैं, उल्टा ताना मारते हैं। तो यार लाइफ में बहुत मेहनत से या बहुत अच्छी किस्मत होने से ही कुछ अच्छा मिलता है, तो जो मिला है बस उसी में एंजॉय करना चाहिए हम सभी को, कोई ज़्यादा परेशान होने की नीड नहीं है। बाकी सुपर टेट आ रहा है, KVS का तो एग्जाम है ही, प्रिपरेशन करते रहिए आप लोग मेरे साथ। और कोई भी प्रॉब्लम है एसएससी से रिलेटेड, ये छः सात गवर्नमेंट जॉब निकाल बैठे हैं, इतना आसान नहीं होता यहाँ एक गवर्नमेंट जॉब पाना। सो गाइज बस मेहनत करते रहिए, कभी ना कभी तो सक्सेस होएंगे ही।
और रही बात कैसे पढ़ाई करनी है, आप लोग देख रहे हो पेट में मेरे नंबर बहुत अच्छे तो मैं नहीं कह सकता क्योंकि मैं उतना टाइम नहीं मिलता पढ़ने के लिए।
ये तो पढ़ते ही नहीं है, बिना पढ़े इनके इतने नंबर आ गए हैं।
और
मैं कहती हूँ कि बिना पढ़े कैसे आ जाते हैं।
और मेरे साथ एक समस्या है ना कि मुझे टाइम नहीं मिलता रिवीजन करने के लिए, और मेरे जो इजी क्वेश्चन होते हैं ना वो गलत हो जाते हैं क्योंकि गो थ्रू नहीं होते ना उस चीज़ से, तो इसलिए मैं रिवीजन ना करने की वजह से दो चार क्वेश्चन मेरे हमेशा गलत हो जाते हैं। लोअर पीसीएस में भी मेरे साथ यही हुआ था। तो इसलिए आप लोग पढ़ाई करते रहिए और जो इस video को देख रहे हैं मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं बड़ा भाई जो भी आप मुझे मानते हो तो आप लोग तैयारी करो और पॉजिटिव वे में लेके नौकरी लेने की कोशिश करो। और दूसरों को ज़िंदगी में, यूट्यूब नहीं है, ज़िंदगी में भी अपने, अपने आसपास भी किसी के बारे में भी निगेटिव इमेज मत बनाओ किसी चीज़ की, क्योंकि अगर आप पॉजिटिव रहोगे तो ज़िंदगी में बहुत आगे जाओगे और आपकी कहीं, कहीं नौकरी भी मिल जाएगी। आप डिपार्टमेंट, किसी भी डिपार्टमेंट में रहोगे तो वहाँ पे आपके पॉजिटिव भी रहोगे और हमेशा अच्छा फील करोगे।
कोई भी प्रॉब्लम आती है जैसे एसएससी से रिलेटेड है कोई भी, तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हो। जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ये जॉब कर रहे हैं तो लड़कियां बहुत कंफ्यूज होती हैं, दीदी हाइट का क्या है अगर कोई प्रॉब्लम है आइज़ वगैरह में तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आराम से आप लोग एग्ज़ाम पास करिए और जॉब लीजिए डायरेक्ट।
हाँ, और स्टेट गवर्नमेंट की भी कोई अगर तैयारी कर रहा है, उसको भी कोई प्रॉब्लम है, किसी टीचर, कौन सा टीचर बेस्ट है, कौन सी बुक्स अच्छी है, क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, तो वो भी कमेंट्स कर सकता है।
तो गाइज मिलती हूँ आपसे कल, मेरी हर वीडियो आती है मॉर्निंग में नौ बजे से दस बजे के बीच में। तब तक के लिए बाय बाय।